हेलो बच्चों, good evening to all of you. Welcome to my YouTube channel BSc Bio Wallah. तो बच्चों, आज आपके लिए हम कोई क्लासेस नहीं लेकर आए, बस आपके जो सवाल हैं उन सवालों के जवाब देने आए हैं, ठीक है। जैसा कि आपको पता है, आपका zoology हो या botany, आपके zoology या botany में आपको दो पेपर पढ़ने हैं, ठीक है। अगर zoology है तो zoology में भी इस बार आपको दो पेपर देना होगा, फ़र्स्ट और सेकंड, और botany में भी दो पेपर देना होगा, ठीक। आप तो ये वेल नोन है, ये आप सभी लोग जानते हैं, ओके। लेकिन आप अपना सिलेबस देख के एक बार डर गए होंगे, ठीक है, क्योंकि आपको जो है सिलेबस आपका पहले क्या होता था, जो इतना आपका सिलेबस दिया नहीं है zoology और botany में, ये आपको पूरे ईयर में पढ़ना होता है, लेकिन आपको इस बार विद इन सिक्स मंथ में ये सारे सिलेबस आपको फिनिश करने हैं, ठीक है। तो बच्चों, अगर आप प्लान्ड वे में तैयारी नहीं करेंगे तो बहुत ही समस्याएँ हो जाएंगी और आपका सिलेबस मैं तो कंप्लीट कर दूंगी। अगर आप लोग अच्छे से रिवाइज नहीं करेंगे तो बाद में आपको कॉपी आपकी भर जाएगी ढेर सारी, आप उसको अच्छे से रिवाइज नहीं करेंगे। अगर आप रिवाइज नहीं करेंगे तो आप अच्छे से एग्जाम में परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो जितना भी आपको टॉपिक पढ़ाया जा रहा है आप उनको रिवाइज करने करते चलिए। देखिए, अगर वीडियो से एक बार आपको क्लियरिटी नहीं आ रही है तो आप क्या करिए, एक बार वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद उस पर नोट्स वगैरह जो बनाना है बना लीजिए, नहीं तो फिर आपको पीडीएफ तो दिया ही जाता है। अगर आप अपना नोट्स बनाएंगे तो आपको और अच्छा लगेगा, ठीक। उसके बाद आप जब चार पाँच दिन के अंदर वीडियो को दोबारा से रिवाइज करिए, इस, इस बार आप टू एक्स पे देखिए, ठीक, टू एक्स पे देखिए और नोट्स से सारे मैटर को मिलाते चलिए, ठीक। ऐसा आप करेंगे तो अगर आप एक मतलब अपने सिलेबस को दो से तीन बार पढ़ लिए तो आपका सिलेबस तैयार हो जाएगा और एग्जाम टाइम में बस आपको एक बार रिवाइज करना होगा, ठीक। जैसा कि आपको सिलेबस पता है, इस बार आपका सिलेबस बहुत ही ज़्यादा है। देखिए, आप अब तक हमने क्या-क्या ख़त्म कर दिया है, देखिए हमने देखिए क्या-क्या फिनिश किया है। हमने प्रोटोजोआ में ये तीनों जीनस ख़त्म कर दिए हैं। तीनों जीनस ख़त्म है कि नहीं? सभी लोगों ने पढ़ लिया है अच्छे से, तीनों जीनस तैयार है। हम आपको टेस्ट बना के दें, आपको एक पेपर देंगे, सॉल्व करके सब लोग व्हाट्सएप पे भेजिएगा, ठीक है। आप बना के देंगे दो चार दिन में। अब देखिए, पोरीफेरा में हमको साइकान पढ़ना था और सिलेंट्रेटा में ओबिलिया और एलिया। हमने मिला जुला के यहाँ पे तीन चार दो छः जीनस पढ़े। छः जीनस पढ़ने में हम लोग को बारह दिन लगा था और फिर इन तीनों जो फाइलम है इनके करेक्टर पढ़ने में पंद्रह लेक्चर हम लोगों ने लगभग इसमें ले लिया। फर्स्ट यूनिट में पंद्रह लेक्चर, बट लेना कितना है सेवन लेक्चर, और हम लोगों ने दुगना लेक्चर लिया है, बट हम लोगों ने डिटेल पढ़ा है, ठीक। कोई भी टॉपिक आपका छूटा नहीं है, जो मैंने पढ़ाया सारा डिटेल लेक्चर आपको दिया है।
और देखिए, ये देखिए आपका जो नीमेटे हेलमंथीज है, आपको टीनोफोरा का क्लास साइलेंट फीचर पढ़ना था, फिर प्लेटी हेलमंथीज में आपको फैसियोला पढ़ना था और टीनिया पढ़ना था, फिर उसके बाद आपको एनसाइलोस्टोमा पढ़ना था। लगभग मिला जुला के आपको एक लेक्चर इसमें भी लगा था, दो लेक्चर फैसियोला में, एक लेक्चर इसमें करेक्टर में, एक लेक्चर इसका, तीन लेक्चर ऐसे हो गए, तीन दो पाँच एक छः, छः दो आठ लेक्चर यहाँ पे लगे थे। ये तो मान लीजिए ठीक है, सात लेक्चर में पढ़ना था, आठ लेक्चर लग गए। ओके, उसके बाद एनलिडा से आर्थ्रोपोडा, ये वाला टॉपिक आपका चल रहा है। अभी तक हम लोगों ने दो टॉपिक को फिनिश कर, दो यूनिट को फिनिश कर लिया है। प्लीज आप जो पढ़ते जा रहे हैं उसको तैयार करते जाइए, एग्जाम में बहुत ही प्रेशर हो जाएगा। ओके, आप एक बार पढ़िए, वीडियो को दोबारा टू एक्स कर पे देखिए, टू एक्स करके विद इन नोट्स के साथ आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा फील आएगा। मेरी बात मान के देखिए आप लोग। ओके, देखिए अब आपको मैं एनलिडा ये पढ़ा, निरीश तो हो गया है आपका, निरीश तो हो गया, बट आपका लेक्चर आज आज कल में अपलोड हो जाएगा। हिरुडिनेरिया पढ़ाया जाएगा। उसके बाद आपको देखिए पालीमोन पढ़ाना पढ़ना है और साइटोसर्का पढ़ना है, इसको लोकस्ट है, ठीक। उसके बाद आपको देखिए मोलस्का, मोलस्का में दो जीनस आपको पढ़ना है, लैमलिडेंस और पाइला। फिर इकाइनोडर्मेटा में पेंटासिरास को पढ़ना है। फिर आपको पैरासिटोलॉजी, वेक्टर एंड पेस्ट पढ़ना है। ओके, इसके बाद इकोनॉमिक जूलॉजी है। देखिए बच्चों हम क्या करेंगे, आपका जो फर्स्ट पेपर है, ठीक है, फर्स्ट पेपर आपका जो ये मोलस्का और इकाइनोडर्मेटा है, यहाँ तक फोर्थ यूनिट तक मैं कवर करूंगी। इसके बाद मैं इस पेपर को छोड़ दूंगी, ठीक, क्योंकि जो आपका ये पैरासिटोलॉजी है ये आपका सब रटने वाला टॉपिक है, ज़्यादा समझना नहीं है इसको, बस आपको रट के लिखना और ये बहुत जल्दी फिनिश हो जाएगा, ठीक। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट है ये सब मैं आपको जब सेकेंड पेपर में कुछ टॉपिक फिनिश करने के बाद इसके बाद इसको बाद में पढ़ाऊंगी, ठीक। ये जो लैक कल्चर है, सेरी कल्चर, वर्मी कल्चर है, एक्वा कल्चर है, ये बहुत ही ईजीएस्ट टॉपिक है। ये जो आपका लीफ हॉपर वगैरह ये सब है ना, ये बहुत ही इजी इजी टॉपिक है। आप एक पढ़ लेंगे तो आपको लगेगा मैं सारा लिख सकता हूँ स्वयं से। ओके, तो ये मैं चार यूनिट आपको पढ़ा के यहाँ तक इकाइनोडर्मेटा तक पढ़ा के ये वाला यूनिट मैं बंद कर दूंगी। उसके बाद हम चलेंगे सेकंड पेपर में। आप तो जानते ही सेकंड पेपर में हमारा क्या है, कार्डेटा है और फिजियोलॉजी है। कुछ बच्चे बोल रहे थे कि मैम सेकंड पेपर स्टार्ट करिए। बच्चों देखिए सेकंड पेपर में आप कहिए फिजियोलॉजी मैं स्टार्ट कर सकती हूँ। फिजियोलॉजी जो आपका यहाँ से है, देखिए आप कहिए डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ाना शुरू कर दूंगी यूनिट नंबर फाइव से, लेकिन अगर आप कहिए मैम स्टार्टिंग से पढ़ाइए कार्डेटा, जब तक आप नॉन कार्डेटा पढ़ के नहीं आएंगे आपको यहाँ से जो कार्डेट का ओरिजिन और हेमी कार्डेटा है ये सब आपको थोड़ा बहुत हमको मेहनत करना होगा समझाने के लिए।
आप जब सीक्वेंस में पढ़ते आएंगे ना, देखिए आप पहले पोरीफेरा पढ़ें, पोरीफेरा देखिए इजी था, पोरीफेरा में सारे जो करेक्टर थे इजी इजी थे, फिर आगे कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती जा रही है। ये तो हायर ऑर्गेनिज्म, ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स हैं। अगर आपको डायरेक्ट मैं यहाँ से पढ़ाऊंगी तो आपको थोड़ा कम समझ में आएगा। आप एक सिक्वेंशियल, आप अगर सीक्वेंस से पढ़ेंगे, जैसे होता है ना स्टेप बाय स्टेप पढ़ रहे हैं हम लोग, एक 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 कॉन्सेप्ट को स्टेप बाय स्टेप क्लियर कर रहे हैं, तो आप जब यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप पढ़ते जाएंगे तो आपके माइंड में एक ब्लूप्रिंट बनेगा कि हाँ अब ये ऐसे है, अब ये ऐसे है, आपके माइंड में बन रहा है कि नहीं। अगर आप दौड़ दौड़ के कूद कूद के पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से नहीं समझ में आएगा। इसलिए पहले हम नॉन कार्डेटा जो आपका फोर्थ यूनिट तक है उसको मैं फिनिश करूंगी, उसके बाद आपको हम यूनिट फर्स्ट ये पढ़ाऊंगी, सेकेंड पढ़ाऊंगी और ये थर्ड है ना। इसके बाद यहाँ से आपका शुरू हो जाता है फिजियोलॉजी और एनाटॉमी। ये अगर आप कहिए तो मैं फर्स्ट पेपर के साथ फिजियोलॉजी आपको शुरू कर सकती हूँ यहाँ से डाइजेशन से, नहीं तो आपको पहले ही सीक्वेंस पर तरीके में पढ़ना है। चार यूनिट वहाँ से फिनिश करके उसके बाद मैं पढ़ाऊंगी आपको यहाँ इसका you paper number two. ठीक, आपके लिए बेहतर होगा कि आप जैसे पढ़ाते जाना है उसको तैयार करते चलिए, क्योंकि बाद में आप पे बहुत ही प्रेशर होने वाला है। ओके, अब ये हमारी zoology की बात तो हो गई। अगर आप कमेंट करके हमको बताते हैं मैं फिजियोलॉजी शुरू करिए तो मैं डाइजेस्टिव सिस्टम शुरू कर दूंगी। आप लोग जैसा कहिएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा इस वीडियो के नीचे, उसके बाद देखते हैं क्या करना है आपको। देखिए फिजियोलॉजी में देखिए आपको क्या क्या पढ़ना है। इसका देखिए यहाँ पे स्केलेटल सिस्टम आपको पढ़ना है। देखिए structure and function and derivative of integument, integument के बारे में पढ़ना है आपको। उसके बाद स्केलेटल सिस्टम के बारे में पढ़ना है। उसके बाद आपको देखिए यहाँ से मेन यहाँ से आपका है डाइजेस्टिव सिस्टम है, उसके बाद रिस्पिरेटरी सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, यूरोजेनिटल सिस्टम है और नर्वस सिस्टम है और सेंस ऑर्गन है। आप कहिए तो मैं यहाँ से इसका फिजियोलॉजी शुरू करूँगी यूनिट फाइव से। आप कमेंट करेंगे, जिस हिसाब से कहेंगे उस हिसाब से मैं करूँगी, ठीक। नहीं तो कहिए मैं शुरू से कवर करते आऊँ। ओके, मुझे तो लग रहा है सेकंड पेपर स्टार्ट कर देना चाहिए डाइजेस्टिव सिस्टम। आप लोग जैसा बताइएगा आगे हम देखेंगे, ठीक। आप बात करते हैं आपके botany की। botany में देखिए, botany में भी आपका दो पेपर होगा, ठीक। ये पेपर फर्स्ट का सिलेबस आप लोग देखिए, पेपर फर्स्ट में आपको पढ़ना है plant physiology, metabolism and biochemistry. देखिए जो बच्चे चला के करेंगे उनको फायदा होगा। इस टाइम सर पढ़ा रहे हैं आपको फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी में जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ सर ट्रांसपीरेशन वगैरह पढ़ा रहे हैं। अभी आपका देखिए, आपका देखिए आप zoology की अपेक्षा देखिए आपका botany बहुत पीछे है, क्योंकि आपका zoology में दो यूनिट कवर हो चुका है, थर्ड यूनिट हम लोग चल पढ़ रहे हैं ना, लेकिन आपका botany अभी बहुत ही पीछे है। तो मैं सर से इस विषय में बात करूंगी, सर थोड़ा botany कवर करिए। इसके साथ साथ आप एक चालाकी कर सकते हैं। देखिए सर आपको ये सब पढ़ाए हैं, बताएं क्या क्या पढ़ाए हैं सर आपको।
बायोमॉलिक्यूल जो ये आपका सिक्स्थ यूनिट है, सर बायोमॉलिक्यूल पढ़ाए हैं आपको, आप जाइएगा प्लेलिस्ट में, आपको बायोमॉलिक्यूल शायद सेकेंड सेकेंड सेमेस्टर में सर आपको बायोमॉलिक्यूल पढ़ाए हैं। तो अगर आप चाहते हैं आपका पहले से ये सब टॉपिक कंप्लीट हो जाए, आपको ज़्यादा प्रेशर ना हो, तो आप सेकेंड सेमेस्टर में बायोमॉलिक्यूल को आप यहाँ से पढ़ लीजिए, ठीक। या फिर मैं सर से बोल के बायोमॉलिक्यूल का एक प्लेलिस्ट बनवा दूंगी, ठीक है। तो बायोमॉलिक्यूल आप वहाँ से जाके पढ़ लेंगे तो आपका यूनिट ये छठवां कवर हो जाएगा, ठीक। छठवें में देखिए बायो, और इसके बाद सर प्रोटीन भी पढ़ाए हैं और न्यूक्लिक एसिड भी पढ़ाए हैं और एंजाइम भी पढ़ाए हैं। तो इस तरह से आपका तीन यूनिट खत्म हो जाएगा, बचेगा पांच यूनिट। पांच यूनिट को सर पढ़ा रहे हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, जाके प्लेलिस्ट, आप तो सेकेंड सेमेस्टर में बायोमॉलिक्यूल पढ़े होंगे ना, तो आपको तो पता ही होगा। तो सर ने सेकेंड ये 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 तीन यूनिट आप अपना फिनिश कर लीजिए, ठीक। इस यूनिट का आप नोट्स बना लीजिए, अच्छे से तैयार कर लीजिए। एक बार आप पढ़े हैं तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। उस टाइम सर ने शायद आपको botany में पढ़ा रहा है, अब इसको zoology में पढ़ना है, तो सेम चीज़ें वही है, कोई भी चेंजेस नहीं है। आप जाइए इन तीनों यूनिट को कवर कर लीजिए। बचा आपका ये ये पांच यूनिट है, इसको सर पढ़ा रहे हैं। अब मैं सर से बात करूंगी, सर थोड़ा जल्दी कीजिए, ताकि अगर आपका एग्जाम दिसंबर में भी हो रहा है, अगर या फिर जनवरी में भी हो रहा है, आपको बेहतरीन तरीके से रिवाइज करने के टाइम मिल जाए। ओके, ये तो आपके पेपर की बात हो गई फर्स्ट पेपर की। अब आइए आपको सेकंड पेपर की बात करते हैं। सेकंड पेपर भी देखिए आपका क्या नाम है paper, molecular biology and in bio information. देखिए सबसे पहले मैं बात करती हूँ आपके या जेनेटिक मटेरियल। आप देखेंगे इस टाइम में मैं थर्ड सेमेस्टर में पढ़ा रही हूँ। ये जो आपका मॉलिक्यूलर बायोलॉजी वाला है ना टॉपिक, ये आपको इस टाइम मैं थर्ड सेमेस्टर में पढ़ा रही हूँ। आप लोग थर्ड सेमेस्टर में पढ़ के आए होंगे, आप लोग को पता होगा वहाँ पे क्या क्या था। तो पहला लेक्चर मैंने इंट्रोडक्शन का लिया है, ठीक है। उसमें मैंने बताया है न्यूक्लिक, देखिए यहाँ ये वाला टॉपिक मैंने वहाँ से कवर किया है। देखिए जेनेटिक मटेरियल क्या है, इंट्रोडक्शन वाले लेक्चर में मैंने बताया है ना। उसके बाद देखिए ये जो वाटसन क्रिक हैं, इनका मैंने मॉडल पढ़ाया है। वाटसन क्रिक का मॉडल ऑफ डीएनए हमने पढ़ाया है, ये आप वहां से कवर कर लीजिए। उसके बाद हम आपको ना डीएनए का स्ट्रक्चर पढ़ाए हैं और टाइप्स ऑफ डीएनए पढ़ाए हैं वहाँ थर्ड सेमेस्टर में, और टाइप ऑफ जेनेटिक मटेरियल को इंट्रोडक्शन वाले लेक्चर में बताया गया है, ठीक। ये मैंने फर्स्ट सेमेस्टर zoology में ही पढ़ाया है और या और इसको थर्ड और फर्स्ट सेमेस्टर, ये दोनों फर्स्ट सेमेस्टर में ही पढ़ाए हैं और थर्ड सेमेस्टर में पढ़ाए हैं। थर्ड सेमेस्टर में ये सब क्लासेस चल रही हैं। और देखिए मैं वहाँ पे आपको डीएनए रिप्लिकेशन नहीं पढ़ाई हूँ, ठीक है। ये सब टॉपिक मैं वहाँ पे नहीं पढ़ाई हूँ, ये सब ओके। यहाँ तक ये टॉपिक इसमें से जानते हैं आपको वहाँ पे क्या क्या मिलेगा। आपको देखिए वाटसन और क्रिक मॉडल ऑफ डीएनए मिलेगा, और आपको क्या मिलेगा, टाइप ऑफ जेनेटिक मटेरियल और टाइप्स ऑफ डीएनए और डीएनए का स्ट्रक्चर। ये इतना चीज आप टॉपिक चाहें तो थर्ड सेमेस्टर का प्लेलिस्ट खोल लीजिए zoology का, इस टाइम मैं क्लासेस ले रही हूँ, उसको आप वहाँ से पढ़ लीजिए। ये बात हुई आपकी यूनिट फर्स्ट की।
अब देखिए यूनिट सेकंड में देखिए, यूनिट सेकंड में मैंने पूरा पूरा इस टाइम पढ़ाया है, पूरा का पूरा। Types of structure of RNA, मैंने आरएनए का जो क्लोवर लीफ मॉडल आप ये टीआरएनए का है वो भी पता बताया है। और देखिए types of structure of RNA, m RNA, tRNA, RNA और आरएनए पॉलीमरेज, ये मैंने पूरा ये बताया है। आरएनए पॉलीमरेज का जो तीन टाइप के हैं ये हमने पूरा बताया है। हमने ट्रांसलेशन बताया है, हमने वहाँ पे देखिए आपको ये वाला टॉपिक पूरा कवर किए हैं हम, यहाँ तक कवर किए हैं पूरा। आप एक एक टॉपिक का नाम डाल के चाहेंगे तो आप देख सकते हैं जेनेटिक कोड तक यहाँ तक। इसके बाद एक टॉपिक अभी आपको वहाँ हम पढ़ाएं पढ़ाना शुरू करेंगे, regulation of gene expression in prokaryote, lac operon और ट्रिप्टोफान एंड इन यूकैरियोट। देखिए जो रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन है प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में अभी वहाँ पे पढ़ाना है, ठीक है। तो लगभग हमको लग रहा है वहाँ पे पंद्रह बीस लेक्चर में आपका ये यूनिट सेकेंड कवर हो चुका है, ठीक। आप वहाँ से अपना यूनिट सेकेंड पूरे तरीके से कवर कर लीजिए, ये आपके लिए बेनिफिट है, ठीक। अगर सर को टाइम नहीं मिला तो वो नहीं कवर कर पाएंगे, इसलिए आप अपना चालाकी दिखाइए, आप अपना दिमाग इस्तेमाल करिए। वहाँ पर आपको पढ़ा, आपने थर्ड सेमेस्टर में पढ़ा है ना ये सब चीज़ें, वैसे तो नहीं आ गए हैं, आप थर्ड सेमेस्टर के थ्रू आए, वहाँ पे आप पढ़े होंगे, आपका भी वहाँ का नोट्स होगा और मेरा बस लेक्चर देख लीजिए, जो आपको एक्स्ट्रा ऐड करना है अपने नोट्स में आप ऐड कर लीजिए, तो इतना ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। अभी मैं जब ये रोज़ तो वीडियो जाता है, आपको नोटिफिकेशन जाता है ना, आप देख सकते हैं ना, वहाँ पे मैं लैक ओपेरान, ट्रिप्टोफान ये सब बताऊंगी। ये इतना चीज़ आपका बचेगा। ये जो आपका पंद्रह सोलह लेक्चर है वहाँ पे, ये आप जाके वहाँ से कंप्लीट कर लीजिए। हो गया आपका दो यूनिट। और आपका फर्स्ट यूनिट में जो आप, जो आपका ये डीएनए रिप्लिकेशन है ना, मैक्सिमम ये जो आपका है ना, ये हिस्ट्री वाला, ये हिस्ट्री वाला टॉपिक है जिसमें ट्रांसफॉर्मेशन बताना है और डीएनए रिप्लिकेशन। तो ये लगभग हमको लग रहा है चार से पाँच लेक्चर में आपका ये फिनिश हो जाएगा डीएनए रिप्लिकेशन। तो आप जाइए ट्रांसलेशन और ट्रांसक्रिप्शन पढ़ लीजिए, ओके। अब रिप्लिकेशन बाद बचा रहेगा, उसको पढ़ा दिया जाएगा। तो आपके दो दो यूनिट की बात हो गई सेकंड पेपर की। अब आगे देखिए सर इसको सब पढ़ाएं आपको, प्रिंसिपल एंड टेक्निक आप जाएंगे देखेंगे प्लेलिस्ट में, देखिए सर डाल के नाम डाल के पढ़ाए हैं, आप लोगों ने पढ़ा है, आपको याद होगा, आप उस टाइम zoology में पढ़े थे, आप botany में है, ओके। हमको लग रहा है ये चीज़ अभी आपको नहीं पढ़ाया गया है। इसके बाद देखिए बायो इंफॉर्मेशन में ये भी नहीं पढ़ा गया है आपको, ये वाला सर सब पढ़ाए हैं ना, थर्ड थर्ड सेमेस्टर में था ना ये सब, देख लीजिएगा, शायद थर्ड सेमेस्टर में आप कहाँ था मुझे उतना नहीं याद है, लेकिन सर ये सब पढ़ाए हैं, आप प्ले लिस्ट से जाके सारे वीडियो को खोज खोज के कंप्लीट कर लीजिए। बस वीडियो ही देख लीजिए और आपके पास नोट्स तो पहले होगा क्योंकि आपने पढ़ा है, ठीक, तो आपका काम बन जाएगा। बात हो गई इतना, अगर आप इतना टॉपिक कवर कर लेंगे, ठीक, एक वीडियो को आप दो बार देख के अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेंगे तो आपको आगे के सारे टॉपिक कंप्लीट करने में सर जल्दी जल्दी पढ़ाई खत्म कर देंगे, नहीं तो आपका सिलेबस अच्छे से कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो जो बातें बताई गई हैं, आपका botany का सिलेबस है, आपको वहाँ से कंप्लीट करना हो, क्योंकि आपका botany अभी बस यूनिट फर्स्ट चल रहा है। zoology का तो मान लीजिए दो यूनिट फिनिश होने वाला, थर्ड यूनिट भी फिनिश हो जाएगा, botany आपको बहुत पीछे है। तो आपको क्या करना है, फर्स्ट यूनिट के जो सारे टॉपिक है हमने बता दिया क्या क्या आपको वहाँ पढ़ाया गया है। आपको डीएनए का स्ट्रक्चर मिल जाएगा, टाइप्स ऑफ डीएनए मिल जाएगा, ये आप नोट कर लीजिए, ऐसा नहीं बता रहे हैं, वो आपको पढ़ना है जाके। उसके बाद टाइप्स ऑफ जेनेटिक मटेरियल पढ़ना है, फिर आपको Watson of Crick model of DNA पढ़ना है, ठीक। उसके बाद आप यहाँ छोड़ देंगे, फिर आपको यहाँ मिलेगा पूरा ये वाला टॉप, ये वाला जो यूनिट है आपका, ये पूरा मिलेगा आपको, क्रम से भी मिलेगा। स्ट्रक्चर ऑफ आरएनए भी मिलेगा, आरएनए पॉलीमरेज भी है, और ट्रांसलेशन भी प्रोकैरियोट मैंने डाला है, translation in prokaryote, translation in eukaryote, फिर ट्रांसलेशन फैक्टर क्या है ना, ये सब भी मैंने पढ़ाया है। फिर जेनेटिक कोडान का एक टॉपिक आपको मिलेगा, फिर आपको, आपको ट्रांस वो ट्रांसलेशन बस पढ़ना है, ट्रांसक्रिप्शन नहीं पढ़ना, आप लोग ट्रांसक्रिप्शन मत पढ़िएगा, ठीक है। जो प्रोटीन सिंथेसिस है, ट्रांसक्रिप्शन है, सॉरी ट्रांसलेशन आप लोग मत पढ़िएगा, ठीक। यहाँ पे आपको रिप्लिकेशन और ट्रांसक्रिप्शन पढ़ना है, ट्रांसलेशन आप प्रोटीन सिंथेसिस को मत पढ़िएगा, ठीक है। वहां से जाके आपको पाँच छह लेक्चर में है शायद, तब पाँच छह लेक्चर में कवर हो जाएगा, ठीक है। एक लेक्चर में आपको आरएनए का टाइप्स मिलेगा, एक लेक्चर में आरएनए पॉलीमरेज मिलेगा, और एक दो लेक्चर में आपको शायद ट्रांसलेशन मिलेगा। वहां से आप खत्म कर लेंगे तो आपको प्रेशर खत्म हो जाएगा, ओके। तो बच्चों यहाँ तक आपको जानकारी हमने दे दी। आप चाहेंगे तो आपका ये वाला यूनिट और ये वाला यूनिट और फर्स्ट यूनिट का कुछ पार्ट आप फिनिश कर लेंगे। तो आप अगर फिनिश कर लेंगे तो आपको हाँ कॉन्फिडेंट आ गया, मैंने कुछ पढ़ लिया है, okay. Thank you so much बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, और मैं सर से बात करूंगी कि सर ये अपना आप जल्दी जल्दी टॉपिक कवर करिए, ओके। आप क्या करेंगे, ये जो तीन यूनिट है फर्स्ट पेपर का, इसको आप जाके प्लेलिस्ट से ख़त्म कर लेंगे, बायोमॉलिक्यूल, प्रोटीन और एंजाइम, ओके। जो भी आपका बचा रहेगा आप बस यहाँ शायद इसको सर नहीं पढ़ाए होंगे, ये वाला देखिए, फाइटो न्यूट्रिएंट, न्यूट्रा, ये जो है यूटिकल, डाइटरी सप्लीमेंट एंड एंटीऑक्सीडेंट, ये सब नहीं पढ़ाए, ये आपको कवर कर देंगे। आप जाइए और बायोमॉलिक्यूल वगैरह सब अपना कवर कर लीजिए, ठीक। Thank you so much बच्चों, और आपकी जो भी क्वेरी हो रही है, हाँ आप हमें कर दीजिए कमेंट बॉक्स में या सर को व्हाट्सएप पे लिख दीजिए। और हाँ, आपको जो कहा गया है, अगर आप चाहते हैं कि वो डाइजेस्टिव सिस्टम फिजियोलॉजी शुरू कर दिया जाए तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताइएगा कि फिजियोलॉजी मैम शुरू कर दी जाए, ठीक। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, और आप अपना कमेंट ज़रूर इसमें वीडियो में दीजिएगा।